हालो फ्रेंड इस पोशांतों का रेकिन फोर्काता तो आज में जो वीडियो आप लोगों के समने लेका रहा हूं सिखाने के लिए फेंड यह देखिए रहा है फ्रेंड इस टाइप का ड्रेस्ट मैंने पहले भी हमारा चैनल के अपलोड कर चुका हूं तो एक बात में आपको को पोलहा हूं जो लोग को रेकियस्ट कर रहा है और हमें भेज रहा है इमेज तो रेकोस्ट करने से पहले एक बहुत् technikum के दिया है साय करके दिया है शाहिद आप लोगों record करना है वो फेले से उसयिए में हो तो यह एक बार पहले देख लीजिए क्योंकि इस टाइप का ट्रेस है अज इस नहीं है मैं कर इस टाइप का है तो फिर भी रिक्वेस्टार में करके मैं दिखा रहा हूँ तो देखिए क्या करना है यह बहुत सिंप्ल डिजाइन है यह जैसे कि इसे करने के लिए अप लोगों को यह डीप नेक का पैटरन चाहिए तो उसी तरह मैंने पैटरन लिया है और इसी के साथ मैंने ड्रॉख किया है इस जागे में ठीके और आपको यह देखना है पहले चलिए हमें तो पता चल गए हमें इतना डीप लेना है और यह आपके ही सबसे आप लोग जीतना ले सकते तो आप लीजिए अपने ही सबसे लीजिए तो पहले मैंने इसे राउंड शेप कर लिया है ठीके और इसके बाद यह हम कटिंग कर तो इसलिए मैंने बोल रहा हूं इस तरह का रिकोर्स भेजने से पहले एक बार आप लोग जरूर हमारा चैनल को आइक बार देख लीजिए गा ठीक है कि हमारा चैनल में वह हो देने के थावजन के उपर डिजाइन है ठीके फ्रेंट देखिए यह कर लिया है मैंने और उसके बाद देखिए सिंपिंट सा काम है हमारा इसी तरह इस यह मैं कर दिया है ठीके और यह देखिए इस पार्ट पो फ्रेंट दो तरीका होता है लगने का अब दोसरी तरीका है जैसा है उसी तरह अप डाबल सीम इसे तरह घुमा के आप ले लिजिए हमारा तो दोनौ तरीका मेंसे जो आपको सही लगे वो यूज़ करिए हमें जो शही लग रहा हूँ जो सही लगे मों में यूज़ करूँ अभी तो फिलाल इसे कुछ भी नहीं करना है इसे आपको पास में रखना है और हमें एक नया पैटन लेना है तो इस पार्ट में सिम्स लेना है इसलिए मैंने दूबारा यह से कर रहा हूँ तो यह वह जाएगा है जो मैंने अभी अब लगों को बोला था मैंने डाबल सिम्स लेकर यानि कि 0.75 मैंने एक्सटर लेकर मैं इसी तरह भी कर सकते है और इस तरह स्टेट कर भी कर सकते है ठीक, बात नहीं है तो अब इस तरह करो कोई default नहीं है इसमें और यह आपको एक बात ध्यान में रखना है जैसे कि इसका जो लेडल होता है वो दोनों तरब इक्वाल होना बहुत जरुरिया नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा चलिए इस पार को अब हमें नहीं चाहिए तो लगेगा यह बाद में लगेगा वो में दिखा तुम नकाब यह लगेगा आप लगों दोगा कि इसका स्टीचिंग में नहीं दिखाने वाला हूँ तो यह हमरा एक पार चाहिए ठीक है और दूसरा पार्ट से हम क्या करेंगे और यह किया हम इनना अलग कर लें कि इतना पाइंता हू गया है मारा यह ब लोग देख रहा है हिस डिजाइन में गले में जो दिजाइन रहा है वह इस तरह है अर इससे करने के लिए में तो स्ल्सक्राइब कर सकते हुआ अगर अगर किसी को freehand ना पता हो तो आप एक काम कीजिए आप पहले इसी तरह जो अंदर में जो वे वे दिख रहा है उस तरह कितना लेना है वो इसी कल्कुलेट करके आपको एक लाइन देना है उसके बाद यह कितना उपर लेना है और यह सब तरीका मैंने how to create freehand नेक design मैं वीडिया मैंने यह हम टेकनीक बता आप लो आप लोगों अब ना देखा ओ तो वह देखी एक बाद देख लिजें और इसके बात किया करना है तो यह सब तेकनीक फॉलो करना है तो देखिए मैंने टुइंस में इसमें आपिंग रहा हूँ इसको चलिए ट्वेंस इधर भी दे रहा हूं इधर भी चलिए और इसके बाद इसी तरह हम लोग करेंगे और इसमें हमें सीम्स लेना है तो थोड़ा सा बढ़ा के हम ले लेंगे थोड़ा सा ज्यादा नहीं है थोड़ा सा बढ़ा के हम ले लेंगे चलिए पहले एक पटिंग कर लेजिए तो इसी तरह पार्ट मैंने ले लिया है और उसके बाद देखिए मैं डिजाइन को दिखा रहा हूं यह वाला जो पार्ट है तो यह देखिए मैंने पूरा सेट अप लोगों को दिखा रहा हूं यह ओहला फोगा इसके उपर ठीके और यह हमारा पार्ट ना लागे और इस जागे में जैसे कि हम लोग जो जूंका बनाता है ना जो दोरी इसी तरह आपको लगना है ऐसे कर देखिए और कुछ भी नही कि मेजर्मेंट सही है हमारा किसी भी हल में यह जैसे बेसिक है उस तरह होना है बैस इस डिजाइन में बोलने की कुछ भी नहीं रहा है तो देखिए और नीचे में से जो दिख रहा है यह जैसे कि दोरी है वो दोरी आपको बाहर में दिया हुआ है ठीक है वो जैसे कि बड़ी इधर से आया है वो नीचे करके इधर गीट देखे दोनों पाट इसमें कर दिया है बैस और कुछ भी नहीं है और इस डिजाइन में बोलने के लिए कुछ भी नहीं रहा फ्रेंड अज के लिए हिकना सही था फ्रेंड बाई-बाई-टेक का शुबर अत्यन गुट ना